हुआ है अज है अप लोगों को प्राइमरी कलर इसके बारे में कुछ बताए जाएगा इसमें में तीन कलर जोन होते हैं रडर द्री जड्रिंद ययलो उनको किस तरीके से फ्रम 시청 के अंदर यूस कर रहा है। उनका कॉमिनेशन को किस तरीके-, से में बनारा यही सब चीज़ें आपको बताई जाएंगे किस तरीके से खोला जाना थैंक यू यह रेड कलर है यलो कलर है यह यलो है और यह प्लू है यह तीन प्राइमरी कलर्स है इन कलर को इंप्रेमेंट करने का जो तरीका है भरने का जो तरीका है ये किस तरीके से कलार के निकालने चाहिए ताकि कि इस पोट रहीं किसी तरीके का इसमें यह यहा पर कलर को निकालेंगे सबसे पहले रहा है राइंड कर्णों यह देखिए इसको अच्छी तरीके से हम यह देखिए इसको हू select तरीके से इसमें निकाला सु usto color plate पर कुब अच्छी तरीके से mash करना है बहुत अच्छी तरीके से मिलाना इसमें कहीं भी Couldn't eo और इसके अंदर कहीं भी कुछ दो नहीं होना चीह है और इसको मिलाने के बाद चीन पॉइंट पर इस तरीके से आप लीजिए इसके अंदर कहीं और रिषा करें भीगशा कि थोड़ा सावीं नहीं होना चीए इस त cavity साथ जाट से मिख्स करिए इसके बाद अब आप देखिए इसको लगाने के लिए इसको बहुत अच्छी तरीके से जैसे एक किनारा है इस किनारे से ब्रिश को धीरे-धीरे ऐसे स्प्रेड करिए एक बार में लाइन खिचनी चाहिए यह देखिए कहीं भी स्पॉर्ट नहीं बनेगा पूस्टर कलर में पूस्टर कलर में स्पॉर्ट तब बनता है जब पानी और कलर अलग अलग हो रहते हैं मिक्स नहीं होता तब हम देखते हैं कि उसमें स्पॉर्ट आ जाता है है सपॉट क्यों नहीं है रहा है इसके पिछे का करण यह ही है यह देखिये मैंने इक तीन सर्कल्स इसमें बनाए हुआ यह तिन सर्कल्स को इसके अंदर मैंने यह फिलब किया है इस गेजे बलकुल शार्प होने चाहिए नीटनेस होने चाहिए कलर लाइं से बाहर ने नकलना चाहिए और लेटा के ब्रॉष को बहुत इजी ली इसके पॉइंट को यूज करते हुए इसके पॉइंट को भी उस करेंगे हम यह जैसे कहीं भार निकल रहा है तो बिल्कुश शार्प होना चाहिए यह हो गया रेट गलर गलर को निकालेंगे बहुत अच्छे दरीके से इसको हम यहां पे निकालेंगे इसको अच्छे दरीके से मेश करना है इसको तब तक मेश करना है इसमें रेशा कहीं भी कोई भी गलाइंट टाइप की कुछ भी नहीं होना चाहिए और इसको इस तरीके से इस पॉइंट पे लिया यहां परबश्किस में बहुत नीटने से लगाना है यह देखिया ऐसे बिल्कुश सफाई से हाथ का अपना निची एक बार में यह देखिए आउटलाइंग करते हुए देखिए बिल्कुश शार्प होना चाहिए लेटा के इसको लेटा की भी हम ब्रश को चला रहें देखिए यह बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और जब उठा रहें तो दुबारा इसको हमको होता रहूं कलर क्यों पटता है जब इसमें पानी जाधा होता है यह मिक्स नहीं होता बिल्कुल नीटने से देखिए बिल्कुल सफाही से भरा जा रहा है कहीं भी स्पॉर्ट नहीं है कहीं भी इसमें ग्रेंस नहीं पट रहा है कहीं भी कलर बाहर नहीं निकल रहा है कहीं यही तरीका यही है इसको आप बिलकुल अच्छी तरीके से घोटना चाहिए मैश करना चाहिए कलार प्रेट पे कलर जितना ज्यादा पान मैश होगा उतना नीटनेस से भरा जाएगा यह हम क्या करते कलर निकालतों पानी लगाते हैं यही तरीके से मिलाएं काफी देर तक इस सही तरीका यही है इसको आप बिलकुल अच्छी तरीके से प्ली कर दिया अब यह कहीं नहीं फ्यलाएं यह कैसे लेटा के चलारों और यह देखिए लाइन येलो पास कहीं अंदर नी जा रही है यह इंपर्टन चीज़ ब्रश कुछ हैंडिलिंग देखिए मिले हाथ के यह एन्द्राइज लिंग देखिये ये देखिये यह कहीं अंदर नहीं जा रहा है एक बार में कौर्णी के साथ करिया है विल्कुल इसी ते ते बिलकुल नीट और ट्लीन इसमें कहीं पिभी कहीं भी पिस्पॉर्ट नहीं कहीं भी किसी भी तरीके का सूखने के बाद इवन हो जाएगा कलर बिल्कुल नीट अंड क्लीन और फ्रेश कलर होने चाहिए अब इन तीनों कलर को यूज करते हुए इन तीन फीगर्स में यह कलर स्कीमे बेसिक कलर स्कीम को अगर हम यूज करते हैं तीन फीगर्स के कंपोजिशन में तो किस तरीके जह हम इसको यूज करेंगे हमें बिल्कुल फ्रेश आफ माइंड इसको यूज करना है देखिए किस तरीके कहीं भी भार ने निकलना चाहिए गलाए इस तरीके से टेक्चिराइज करना है इस सिंपल प्लेन कलर ही नहीं भरना है इसमें देखिए श्राट कॉम किस तरीके से विजुलाइज करना है यह देखिए एक पैंट का कलर भर रहा हूं यह कॉम्ण Town के अंदर हम किस तरीके से जा सकते हैं क सुछते हैं किस तरीके से मूमिंट हम क्रिएट कर सकते हैं कलह देखिए जैसे मैंने सेरकिल्स में भरता उसी तरीके से कहीं कलर निपट रहा है इसके इंदर ये brush को चलाने का तरीका देखिए बिलकुल लेटा के comfortably brush को move कर रहा हूँ और यही एक सबसे easy तरीका है देखिए कितना easy के साथ मैं brush को चला रहा हूँ कहीं भी color बाहर नहीं निकल रहा है क्योंकि मैंने color plate के उपर color और water को अची तरीके से mash किया है यही कारण है जिसके कारण से brush box यह दूसरे leg के और भी मैंने complete कर रहा हूँ और इसमें सबसे बड़ी चीज देखिए मैंने बड़ा brush लिया उसके point को इस बड़े brush के point को ही मैं एकी brush से पूरा काम कर रहा हूँ इसके point को उसकी पूरी body को use कर रहा हूँ कभी लेटा के brush को कभी उठा के कभी skip tip को use करके बिलकुल भी कहीं पर भी बाहर नहीं निकल रहा color neatness का मध्यान रख रहा हूँ और थोड़ा सब पानी भी घर में ले रहा हूँ तो मैं इसको बहुत अच्छी तरीक से mix करते हूँ देखिए यह दूसरा लैक भी यह तैयार हूँ बहुत neatness का बहुत ध्यान रखना कंट्रोल इलाइस पूरी पहले yellow का किया मैंने उसके बाद पूरा blue को use कर रहा हूँ basic colors के साथ कैसे easily जा रहे हैं इसको हमें देखना है यह देखिए आप इसमें मैं basic color में यह देखिए यह देखिए यह देखिए बहुत important बारिक सी चीज है मगर इसको आप जब करने बढ़ेंगे तो मज़ा आएगा और आपकी imagination में जब आप इसको add करेंगे तो और भी ज़्यादा मज़ा आएगा यह दो शूज बन गए हम केवल primary color को plain surface पे लिके जा रहे यह बहुत important बात है यह समझने वाली बात है और इसको देखिए कैसे मैंने blue को पहले yellow यूज किया फिसके बाद blue यूज किया इस वाले shoes को भी मैं complete कर रहा हूं blue में यह देखिए एक बार में यह ब्रश को चलाने का तरीका देखिए यह एक बार में shoes बन गया है यह देखिए यह एक और shoes यह हो गया यह देखिए different different textures को मैं इसमें play कर रहा हूं यह देखिए yellow के उपर नहीं चड़ रहा है कैसे मैं बारी की से handling थे के brush के tip की कैसे handling कर रहा हूं यह most important part है इसको मैं बहुत अच्छी तरीके जब पानी से mesh करता हूं पहले यह देखिए इसको मैंने mesh किया है यह mesh किया है color को इसको फिसके बाद मैं उठा रहा हूं इसलिए वो फैल ले रहा है मैंने पानी भी ले रहा हूं तो पहले 5-6-7 बार इसको रूल करता हूं यह देखिए रही नहीं पहल रहा है बिल्कुल इजी चल रहा है इजी स्मूद चल रहा है अलग-अलग color scheme को हम यूटिलाइज करते हूं पहले का हूं कर रहे इसमें देखिए हाँ red color की स्की मैने शूर बनाए क्योंकि सब similar करने से इसके हार में नी कतम हो जाती है इसमें इंट्रस्ट कतम हो जाता है इसके ओपर red color की टी शेट बनाई ठीक है यह देखिए white color की straight line से band को हम कर सकते हैं कपड़ों को क्लॉप को इसमें हम ने किया अब हेर्स पे भी हम तीनों बेसिक कलर्स की साथ भी जा सकते हैं यह दो कलर्स को लेकि भी हम ब्लू कलर के भी हेर्स बना सकते हैं रैट कलर के भी हेर्स इसमें हम ड्रॉ कर सकते हैं इसमें लाइन का टक्चर्स डॉट का टक्चर्स को हम इंप्लिमेंट करके इसमें वाइट को हम ने निकाला है ये एक important बात है इसकी इसके देखिया आप मैं इसके hairs में भी मैं आपको ये बता रहा हूँ किस तरीके से देखिया ये hairs है ये red color के मैंने इसके hairs बनाए ये hairs अगर हम चाहेंगे तो अगर आप चाहेंगे तो इसको रैड बना सकते हैं ये जो प्राइमेरी कलर्स हैं red yellow and blue इसको हम लेकिस तरीके से इन फॉर्म्स में इंप्लिमेंट करके थोड़ा सा इसको प्राइमेरी कलर्स हैं मोडिफाई किया है और इसमें white color को इसमें हमने निकाला है body के color में भी हम experiment कर सकते हैं colors को लेके different colors भर सकते हैं और इसको अच्छी तरीके से देखने की कोशिश करिएगा समझने की कोशिश करिएगा इसको ब्रश को चलाने का तरीका color plate पे color को लगाने का तरीका यह important thank you very much